स्वागत नहीं करोगे हमारा। So welcome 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 everyone to this amazing revision session, जिधर आज हम क्या रिवाइज करेंगे ए एस ट्वेल्व, हमारा मीठा मीठा प्यारा प्यारा अकाउंटिंग फॉर गवर्नमेंट ग्रांट्स, बराबर, ठीक है। चलो, छोटा सा ए एस है, ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं है, बहुत ईजी है, और मैंने इसको आपको क्लास में याद रहेगा तो बड़े चार्ट फॉर्म में समझा के सिंप्लीफाई कर दिया था, ठीक है। तो ये मैं बोर्ड नोट्स जो है वो Telegram पे डाल दूंगा, मेरे Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, डाउनलोड करो, एकदम मजे करो, ठीक है। चलो, तो without wasting any time let's start. मैं यहाँ कंसेप्ट और क्वेश्चन दोनों रिवाइज कराऊंगा एकदम शांति से, प्यार मोहब्बत से, बस सुनते हुए चलना, फिर आपके लिए ये एएस बड़ा आसान हो जाएगा, ठीक है। चलो, so let's start the revision in three two one and go. सबसे पहले नंबर था ए एस ट्वेल्व, नाम था accounting for government grants. Sir सबसे पहले what is the meaning of government? Government मतलब central government, state government, local authority, ये सब जब आपको हेल्प करते हैं, असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं, उसको बोलते हैं गवर्नमेंट ग्रांट, बराबर। तो it is assistance by government in cash और in kind for past और फ्यूचर कंप्लायंस। मतलब ग्रांट जब देंगे तो ऐसा नहीं कि फ्री में दे दिया, कुछ कंप्लायंस मांगेंगे। सपोज लैंड दिया तो बोलेंगे लैंड पे ये काम करना पड़ेगा। सपोज आपको प्लांट दिया तो बोलेंगे प्लांट जिस पर्पस के लिए दिया उस पर्पस के लिए यूज करना पड़ेगा। सपोज कैश दिया तो बोलेंगे कैश जिस पर्पस के लिए दिया उस पर्पस के लिए यूज करना। ऐसा नहीं कि डिविडेंड बांट लिया और ले गए घर पे, वैसा नहीं चलेगा, ठीक है। आगे फिर आएगा स्कोप। अब वो स्कोप में क्या बताएगा, ए एस ट्वेल्व किस पे एप्लीकेबल नहीं है। तो सबसे पहले अगर कोई ग्रांट मिलता है in the form of tax holiday period, what is the meaning of tax holiday? Holiday मतलब छुट्टी, और टैक्स की छुट्टी मतलब सपोज मैं teaching वाला अच्छा काम कर रहा हूँ, गवर्नमेंट ने देखा, बोला अरे आकाश सर आप कितना बढ़िया काम कर रहे हो, आप पढ़ाते हो बच्चों को, आप पांच साल तक टैक्स मत भरना। मैंने बोला हाँ सच्ची, मैं नहीं मानता। वो बोले हाँ पांच साल तक टैक्स भरने की माफी आपको, उसको बोलते हैं टैक्स हॉलीडे पीरियड। तो वो सब का कवरेज यहाँ नहीं होता है। उसके अलावा अगर गवर्नमेंट ने आपकी कंपनी में पार्टिसिपेट किया है as a equity share holder, as a equity share holder, बराबर, तो उसको गवर्नमेंट ग्रांट नहीं बोलेंगे, उसको गवर्नमेंट पार्टिसिपेशन बोलेंगे, because वहां तो गवर्नमेंट ने मुझे पैसा दिया, बदले में मेरी कंपनी के शेयर्स ले गया, तो वो यहाँ कवर्ड, वो भी तरह का जो पार्टिसिपेशन वो भी यहाँ कवर्ड नहीं है, ठीक है। चलो, उसके बाद आप किसी भी ग्रांट को रिकॉर्ड कब करोगे? वो बोलता है ग्रांट को रिकॉर्ड करना जब दो कंडीशन फुलफिल हो जाए। सबसे पहला, आपके पास रीजनेबल एश्योरेंस होना चाहिए दो चीजों का। पहला कि जो भी ग्रांट को लेकर कंडीशंस है वो आप कंप्लाई करोगे। दूसरा, रीजनेबल एश्योरेंस होना चाहिए कि आपको ग्रांट मिल जाएगा, that the grant will be received. अच्छा, इस पे क्लैरिफाई कर दूं, इसका ये मतलब नहीं है कि ग्रांट को आप कैश बेसिस पर रिकॉर्ड करना, नहीं नहीं नहीं, ग्रांट को अक्रूवल बेसिस पे रिकॉर्ड करना है, बस वो ग्रांट मिलने का एक एश्योरेंस होना चाहिए आपके पास। फॉर एग्जाम्पल, सपोज अपने वहां मोदी जी आए, बोले भाइयों बहनों ग्रांट दे देंगे, अब अपने को पता है वादे तो बहुत करते, देते कोई नहीं है, लेकिन मालूम पड़ा मोदी जी ने वादा भी किया, एक लेटर भिजवाया, मेल भिजवाया, है ना। अब ये सब अपने को रीजनेबल एश्योरेंस दे रहे हैं, हाँ, तब आप ग्रांट बुक कर सकते हो। तो grant can be booked on accrual basis provided these two condition are met. अगर इसमें से कुछ भी चीज को लेकर डाउट लगता है तो फिर ग्रांट कैश बेस पे बुक करने का, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा नॉर्मली जितने भी अपन क्वेश्चंस करते हैं, नॉर्मली वहाँ ऐसा मान लिया जाता है कि ग्रांट का पैसा आपको तुरंत ही आ गया है और तभी अपन ग्रांट बुक कर रहे हैं। जितने भी अपन क्वेश्चंस करते हैं उसमें ये देखा गया है। एनीवेज, क्लियर वाला पार्ट, ठीक है। उसके बाद अकाउंटिंग ट्रीटमेंट है गवर्नमेंट ग्रांट का। गवर्नमेंट ग्रांट नॉर्मली दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कैपिटल ग्रांट, एक होता है रेवेन्यू ग्रांट, ठीक है। अब इस ये तो नॉर्मल बाइफिकेशन दिया हुआ है। हम कैपिटल ग्रांट नॉर्मली तब बोलते हैं जब ग्रांट मिल गया है in the nature of promoters contribution, और बाकी सारे ग्रांट को हम इनकम अप्रोच या रेवेन्यू ग्रांट की तरह से क्लासीफाई करते हैं। बट एनीवेज, ये तो एक बेसिक बाइफिकेशन है। The main bifurcation is what I am going to discuss now. तो ये ऊपर वाला आपको नहीं समझा तो भी चलेगा, मेन यहाँ आना, ठीक है। टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट ग्रांट। अब गवर्नमेंट ग्रांट के दो ब्रॉड कैटेगरी है, एक है नॉन मॉनेटरी ग्रांट, एक है monetary grant. What is the meaning of non monetary grant? जब ग्रांट आपको काइंड में मिलता है उसको बोलते हैं नॉन मॉनेटरी। फॉर एग्जाम्पल आपको लैंड फ्री में दे दिया, आपको कोई मशीन फ्री में दे दिया, है ना, उसको बोलते हैं नॉन मॉनेटरी। मतलब पैसा नहीं दिया, कोई असेट दे दिया आपको फ्री में, नॉन मॉनेटरी ग्रांट। और एक होता है मॉनेटरी। मॉनेटरी में अपने को पैसा मिलता है। अब मैं नॉन मॉनेटरी का बात करूंगा, अब मैं किसका बात करूंगा? नॉन मॉनेटरी का बात करूंगा। नॉन मॉनेटरी में दो चीजें हो सकती है, या तो आपको असेट मिला है एट अ कंसेशनल रेट। ना what is the meaning of concessional rate? सस्ते में असेट मिला है। देखो ये फिर नॉन मॉनेटरी कैसे हुआ सर? देखो एक क्या तरीका होता है कि आपने बिल्डिंग खरीदा दस करोड़ का और गवर्नमेंट ने आपको रीपे किया छह करोड़, ये नॉन मॉनेटरी नहीं हुआ क्योंकि यहां आपने दस करोड़ भरा है, गवर्नमेंट ने छह करोड़ मिला है, ये तो मॉनेटरी हो गया। तो यहां कौन सा आएगा? मान लो दस करोड़ की बिल्डिंग है, गवर्नमेंट ने बोला छह करोड़ आपको माफ, चार में आके ले जाओ, मतलब यहां मैंने दस भर के छह वापस नहीं लिया, यहां मैं नेट चार करोड़ ही भरूंगा। तो यहां मुझे जो बेनिफिट मिला है गवर्नमेंट से वो नॉन मॉनेटरी बेनिफिट है, तो उसको बोलते हैं receive the asset at concessional rate. दस करोड़ का असेट चार करोड़ में मिल गया, तो ऐसे असेट को आप एक्विजिशन कॉस्ट पे रिकॉर्ड करना, मतलब जितने में आपको पड़ा उतने में आप रिकॉर्ड कर लेना, आपको चार में पड़ा आप चार पे रिकॉर्ड करो, खत्म कहानी। दूसरा, अगर असेट फ्री में मिला है, बिल्डिंग वर्थ रुपीज टेन फ्री में दिया, बोला अरे लख टीप है तेरी टीप रख ले, तो उस केस में ये मत बोलना सर मेरी कॉस्ट तो जीरो हो गई तो मैं रिकॉर्ड ही नहीं करूंगा। नहीं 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 नहीं, देखो भले आपकी कॉस्ट जीरो है लेकिन अपने शेयर होल्डर्स को, अपने ओनर्स को असेट तो दिखना चाहिए ना बैलेंस शीट के अंदर। तो हम क्या करेंगे, we will record nominal value. What is the meaning of nominal value? एक रुपया, दस रुपया, सौ रुपया। नॉमिनल का मतलब होता है इमटेरियल वैल्यू। तो आप क्या करोगे, एंट्री मारोगे building account debit to government grant या कैपिटल रिजर्व या पीएनएल, जो भी मारना है मार लो, क्योंकि वैसे भी इमटेरियल है। एक रुपया, दस रुपया, सौ रुपया, वैसे करके अपन एंट्री मार देंगे। तो क्वेश्चन में अगर कभी आपको बोल दिया कि नॉमिनल वैल्यू पे ग्रांट मिला है हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे, गलत। रिकॉर्ड करना लेकिन नॉमिनल वैल्यू पे रिकॉर्ड करना, मतलब फ्री में मिला है तो ये मत बोलना कि हम रिकॉर्ड ही नहीं करेंगे, नॉमिनल वैल्यू पे रिकॉर्ड करना है, ठीक है। तो ये दो हो गया non monetary grant. Is this clear?
एक बार नॉन मॉनेटरी हो गया, फिर हम किधर आएंगे? मॉनेटरी ग्रांट में आएंगे। मॉनेटरी में क्या होता है, हमने असेट खरीदा या कोई खर्चा इंकर किया, अब गवर्नमेंट आके हमको कैश में ग्रांट देता है, ठीक है। तो इसमें तीन ब्रॉड केसेस है। सबसे पहला grant relating to fixed asset. इन लोगों ने ना हर जगह फिक्स्ड असेट वर्ड यूज किया हुआ है, बट एक्चुअली पीपीई होना चाहिए। फिक्स्ड असेट शब्द ही रिप्लेस हो गया पीपीई से। एनीवेज, तो पीपीई बोले फिक्स्ड असेट बोले, बात तो एक ही है। तो grant relating to fixed asset. दूसरा है grant relating to revenue nature. Now what is the meaning of revenue nature sir? Revenue nature मतलब देखो, एक तो आपको ग्रांट मिला किसी असेट को रीएम्बर्स करने के लिए, कि आपने कोई पीपीई खरीदा रहेगा, उसका खर्चा रीएम्बर्स किया और ग्रांट दिया। दूसरा है आपको ग्रांट मिला किसी खर्चे को रीएम्बर्स करने के लिए, मतलब सपोज आपने कोई सैलरी पे किया एम्प्लॉय को, उसको रीएम्बर्स करने का आपको ग्रांट मिल गया। सपोज आपने कोई ट्रेनिंग दिया एम्प्लॉय को, उसको रीएम्बर्स करने का ग्रांट मिल गया। सपोज आपने कोई कैंपेन चलाया मार्केटिंग का देश के भलाई के लिए, जैसा आपने बोला पोलियो की बूंद पिलाओ, अमिताभ बच्चन को हायर किया, तो जो एडवर्टाइजिंग का एक्सपेंस है वो गवर्नमेंट ने आपको रीएम्बर्स कर दिया। मतलब किसी जब खर्चे को रीएम्बर्स करेगा तो इधर आएगा। और तीसरा है grant in the nature of promoters contribution, समझा? ठीक है। अब पहला है monetary grant relating to fixed asset या पीपीई। अब पीपीई में दो तरह के असेट होता है, एक होता है डिप्रीशिएबल, एक होता है नॉन डिप्रीशिएबल, बराबर। डिप्रीशिएबल असेट जब है तो दो मेथड है, ठीक है। एग्जाम्पल ले लेते हैं। Company purchase building worth ten C R, grant receive six C R, मतलब टेन करोड़ की बिल्डिंग आपने खरीदी, मतलब आपने पहले टेन पे किया, फिर छह करोड़ आपको ग्रांट में वापस मिल गया। लाइफ दस साल मान के चल लेना। दो मेथड है। पहला मेथड बोलता है इस ग्रांट को असेट की कॉस्ट से रिड्यूस कर दो। इसका मतलब आपको पता है ना, मैंने कंसेप्ट के साथ आपको हर चीज जर्नल एंट्री के फॉर्म में सिखाई थी। ये देखो, सपोज आपने बिल्डिंग टू बैंक करके बिल्डिंग पहले रिकॉर्ड करा, फिर जो ग्रांट मिला उसको आप बिल्डिंग के कॉस्ट से लेस कर देना। अब ग्रांट मिलता है तो मतलब बैंक डेबिट हो रहा है, बराबर। अब मुझे इस ग्रांट को बिल्डिंग के कॉस्ट से एडजस्ट करना है, तो बैंक तो डेबिट कर दिया, तो क्रेडिट करूंगा बिल्डिंग, तो इसलिए मैंने ये एंट्री मारी cash bank account debit to building account. इसका मतलब मैंने पहले बिल्डिंग को दस पे रिकॉर्ड किया, फिर जो ग्रांट मिला उसको मैंने बिल्डिंग के वैल्यू से लेस कर दिया। इन शॉर्ट मेरा नेट बिल्डिंग का वैल्यू कितने पे रिकॉर्ड हुआ, चार करोड़ पे रिकॉर्ड हो गया। अब जब मैं डिप्रिशिएट करूंगा तो मैं कितने पे करूं डिप्रिशिएट, टेन सी आर या फोर सी आर? देखो टेन सी आर तो आपकी डे वन की वैल्यू थी, उसमें से छह तो आपने एडजस्ट कर दिया ना, तो जो आज वैल्यू बची है उसी पे आप करोगे depreciation, that is you will depreciate the four C R का वैल्यू। तो four C R divide by four years point four का आएगा डिप्रिसिएशन, इसको पी एन एल में फिर हम कर देंगे ट्रांसफर, दैट्स इट। ये पहला मेथड है, किसका है, डिप्रिशिएबल असेट का पहला मेथड है। फिर आएगा डिप्रिशिएबल असेट का दूसरा मेथड। इसमें अपन क्या करते हैं, इसमें हम जो ग्रांट मिला उसको असेट से नहीं छेड़ते, उसको हम एक डिफर्ड इनकम की तरह दिखाते हैं। सर वाई डिफर्ड इनकम? देखो जब ग्रांट मिलता है तो आपके लिए एक बेनिफिट की तरह है, तो आप नॉर्मली बोलोगे टू इनकम, बट देखो अब ये जो ग्रांट मिला है आपको ये एक असेट के लिए मिला है जिसकी लाइफ दस साल है, तो ये जो इनकम है ये भी डे वन पे नहीं, ये भी दस साल में बुक होनी चाहिए ना, मैचिंग कंसेप्ट।
जिस चीज के लिए ग्रांट मिला है उसका खुद का लाइफ दस साल है, तो ग्रांट को भी आप आज बुक करोगे एज अ डिफर्ड इनकम और दस साल तक प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। सर डिफर्ड इनकम क्या होता है? Deferred income is like a liability you can say, ठीक है सर। भाई ऐसा मान लो, देखो जब आपने मुझे सपोज एडवांस अकाउंट्स का आपने बैच खरीदा मेरा, आपने मुझे फीस जल्दी भर दी, तो मैंने आपको क्लासेस प्रोवाइड तो की नहीं, उसके पहले आपने मुझे फीस भर दी, तो मेरे लिए जो एडवांस में फीस मिलती है वो मेरे लिए डिफर्ड इनकम होता है। उस डिफर्ड इनकम को आप एडवांस लाइबिलिटी भी कहते हो, एडवांस इनकम भी कहते हो, डिफर्ड इनकम भी कहते हो। मतलब वक्त से पहले जब पैसा मिल जाए, अक्रू होने से पहले पैसा मिल जाए, deferred income. Deferred income is like a liability. कभी कभी इन लोग उसको रिजर्व भी बोलते हैं, बट रिजर्व नहीं, लाइबिलिटी एक तरीके से, बिकॉज आपने अगर स्पेसिफाइड पर्पज के लिए यूज नहीं किया तो रिफंड करना पड़ सकता है, इसलिए। <coughs> तो अब ये जो डिफर्ड इनकम है ये आप बुक करोगे तो एंट्री मारोगे bank account debit to deferred government grant DGG. एक बार आपने एक स्पेसिफाइड अकाउंट में डाला इसको, अब इस अकाउंट से आप हर साल over the life of the asset transfer करोगे पीएनएल के अंदर। तो मान लो आपका बिल्डिंग जो है वो दस साल तक हो रहा है डिप्रिशिएट, तो ये जो ग्रांट है ये भी दस साल में जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। तो फॉर एग्जाम्पल अब बिल्डिंग से आपने छेड़खानी नहीं की, बिल्डिंग को आपने दस पे रखा, तो बिल्डिंग पे डिप्रिसिएशन टेन सीआर पे ही आएगा, ठीक है। तो depreciation to building one CR one CR. अब जो ग्रांट है, ये ग्रांट ये छह करोड़ पे दिख रहा है, इसको ट्रांसफर करना है पीएनएल में over a period of ten years. तो आप क्या करोगे, ये ग्रांट डीजीजी को रिवर्स करोगे तो बोलेंगे डीजीजी अकाउंट डेबिट। देखो डीजीजी लाइबिलिटी की तरह एक, तो जब लाइबिलिटी रिवर्स करोगे डेबिट करोगे आप टू पीएनएल, हर साल आप point six point six point six transfer करते हुए चलोगे। अब मैं एक स्टेप आगे जाके आपको मैंने थोड़ा बेटर क्लैरिटी दिया था। देखो मेथड नंबर टू में अल्टीमेटली क्या हो रहा है, पीएनएल में आपका एक तरफ दिख रहा है डिप्रिसिएशन वन सीआर का, और एक तरफ दिख रहा है आपका ये जो आपने ट्रांसफर किया है पीएनएल के अदर इनकम में जो ग्रांट है वो वो पॉइंट सिक्स सीआर का। नेट खर्चा कितना दिख रहा है, वन सीआर का एक्सपेंस, पॉइंट सिक्स का इनकम, तो नेट खर्चा आपका दिख रहा है पॉइंट फोर सीआर का। मतलब अगर आप ध्यान से देखो तो मेथड नंबर वन और मेथड नंबर टू दोनों में कोई खास फर्क नहीं है, सिर्फ प्रेजेंटेशन का फर्क है। मेथड नंबर वन में क्योंकि मैंने असेट की कॉस्ट से एडजस्ट किया तो खर्चा नेट पॉइंट फोर का दिख रहा है। मेथड नंबर टू में क्योंकि मैंने अलग अलग बुक किया तो मेरा खर्चा अलग दिख रहा है, मेरा इनकम अलग दिख रहा है, नेट इंपैक्ट उतना ही है। So it is just the way of presenting things. Sir exam में क्या करना है, अगर क्वेश्चन में बोला गया कंपनी ने कौन सा मेथड फॉलो किया तो आप वो मेथड फॉलो करोगे, अगर नहीं बोला गया है तो आपको दोगलापंती दोनों मेथड की तरफ से आंसर लिख के आना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये मैंने कौन सा मेथड डिस्कस किया आपके साथ। अगर ग्रांट मिला है फॉर अ डिप्रिशिएबल असेट तो आपको ये करना है, दो मेथड है आपके पास, या तो कॉस्ट से लेस करो या फिर अलग से डेफर्ड इनकम करके बुक करो, और डिफर्ड इनकम को हर साल प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करो over the life of the asset. Clear है यहां तक, पक्का समझा? देखो वी आर अंडर रिवीजन, तो मैं रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से बातें करूंगा, but I am trying my best to make you recall things which I have told in class, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर आएगा if the grant is received for a non depreciable asset, what is the meaning of non depreciable? मान लो लैंड के लिए आपको ग्रांट मिला, सपोज लैंड है दस करोड़ की, आपको ग्रांट दे दिया छह करोड़ का, तो एक तरीका तो क्या है, इस ग्रांट को असेट की कॉस्ट से लेस कर दो, बराबर, वो तो अपने को आता है।
दूसरा तरीका, अगर आप चाहते हो कि मैं कॉस्ट से लेस ना करूं, तो यहां आप डेफर्ड इनकम करके ये नहीं बोल सकते कि असेट के लाइफ में ट्रांसफर कर दो। ये नॉन डेप्रिशिएबल असेट है, इसकी कोई लाइफ ही नहीं होती। तो ये जो बोल सकता ना अपन डीजीजी करके लाइफ में ट्रांसफर करो, वो नहीं कर सकते। तो सर अगर मैं कॉस्ट से एडजस्ट नहीं करना चाहता तो मैं क्या करूंगा? तो उस केस में दो पॉसिबिलिटी है। आपको फिर देखना पड़ेगा ग्रांट कंडीशनल है या अनकंडीशनल है। ग्रांट अनकंडीशनल का मतलब क्या हो गया कि ग्रांट मिला है without any condition attach to it. आपको लैंड का पैसा दिया, बोला जो करना है कर, कोई कंडीशन अटैच नहीं है। तो ऐसे ग्रांट को बोलते हैं grant received in the nature of promoters contribution. और ग्रांट कभी भी प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन के नेचर में होता है तो वो हमेशा कैपिटल रिजर्व में जाता है। मतलब instead of transfer to profit and loss, हम सीधा सीधा उसको कैपिटल रिजर्व में ले जाएंगे। सर ऐसा क्यों? क्योंकि देखो ये आपकी रेगुलर इनकम नहीं है, नॉर्मल इनकम नहीं है, तो इसको पीएनएल में मत डालो, इसको आप एक फिक्स्ड रिजर्व में डालो। Basically capital reserve is not a free reserve, वरना आप क्या करोगे, फ्री रिजर्व में डालोगे और उसको फिर डिविडेंड बांट दोगे, वो नहीं चलेगा। इसलिए बोलते हैं एक स्पेसिफिक रिजर्व में जाके बुक करो उसको, ठीक है। उसके बाद what is the grant is conditional. What is the meaning of conditional? Suppose land के लिए पैसे दिए, बोला लैंड खरीदने के बाद पांच साल तक बेचना मत, मालूम पड़ा लैंड पे पार्टी बीटी कर रहे हैं, ये सब नहीं चलेगा, लैंड को स्पेसिफाइड पर्पस के लिए यूज करना, ऐसा पांच साल तक करना पड़ेगा आपको। तो अगर कंडी-, इसको बोलते हैं कंडीशनल ग्रांट। तो अगर कंडीशन पांच साल की है तो फिर आप जो ग्रांट का पैसा मिला है उसको बुक करना डिफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट, और over the period of five years आप ट्रांसफर करना प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। ये किसके लिए है? नॉन डेप्रिशिएबल। देखो डेप्रिशिएबल में आपने कभी ऐसा देखा नहीं कंडीशनल अनकंडीशनल, ये सिर्फ नॉन डेप्रिशिएबल के अंदर होता है, क्योंकि इसमें असेट क्योंकि लाइफ नहीं होती है। तो वापस से अगर कोई नॉन डेप्रिशिएबल असेट के लिए ग्रांट मिला है तो हम क्या करेंगे? सबसे पहले हम देखेंगे या तो हम असेट की कॉस्ट से रिड्यूस कर देवे, पहला मेथड। दूसरा, अगर आप ये नहीं करना चाहते हो तो फिर देखना पड़ेगा ग्रांट कंडीशनल है या अनकंडीशनल है। अगर ग्रांट अनकंडीशनल है तो हम ट्रीट करेंगे लाइक अ प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन और ट्रांसफर करेंगे कैपिटल रिजर्व के अंदर। और अगर ग्रांट कंडीशनल है तो फिर हम क्या करेंगे, हम इसको ट्रांसफर करेंगे डीजीजी में, एंड जितने साल की कंडीशंस है उतने साल में ट्रांसफर करेंगे इन पी एंड एल। ये था <coughs> अगर ग्रांट आपको किसी असेट के लिए मिला है तो। अब असेट में डेप्रिशिएबल भी हो गया, नॉन डेप्रिशिएबल भी हो गया, ठीक है। I hope this is clear to everyone. आगे grant relating to revenue nature. अगर आपको कोई भी ग्रांट मिला है of revenue nature, what is the meaning of revenue nature? मैंने बताया था ना, किसी भी पीएनएल के एक्सपेंस को रीएम्बर्स करने के लिए ग्रांट दिया गया है। Generally these grants are received to reimburse the expenses of the company, salary expense, employee training expense, advertising expense वगैरह। तो इसके लिए ग्रांट मिला तो क्या करना, जितने साल का खर्चा रीएम्बर्स कर रहा है उतने साल में ग्रांट बुक करना। फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट बोलता है हम आपके कंपनी के एक साल के एम्प्लॉय की पगार रीएम्बर्स करेंगे, तो पगार एक साल की रीएम्बर्स हो रही है, ग्रांट भी एक साल में बुक होना चाहिए। अच्छा, गवर्नमेंट बोलता है हम आपकी कंपनी के पांच साल की सैलरी एक्सपेंस रीएम्बर्स करेंगे, तो फिर जो पैसा मिला है वो पांच साल का सैलरी एक्सपेंस रीएम्बर्स करने के लिए मिला है, तो ये ग्रांट भी over the period of five year जाना चाहिए प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। मतलब सिंपल मैचिंग कंसेप्ट। अगर ग्रांट वापस है, अगर ग्रांट मिला है to reimburse expenditure of one year तो ग्रांट आ जाएगा इन पीएनएल ओवर वन ईयर। अगर ग्रांट मिला है to reimburse the expenditure of 5 years, तो ग्रांट जाएगा in PNL over the period of 5 years. तो ग्रांट जाएगा पीएनएल में, ये तो पता है, बस कितने साल में जाएगा उसके लिए देखना कितने साल के खर्चे रीइंबर्स करने का प्रॉमिस हुआ है। तो देख लो पहला part, grant receive to reimburse the expenses of 1 year. मान लो example, salary expense was 90 lakhs per annum, grant receive was 30 lakhs to reimburse the salary of first year. तो एक साल का खर्चा रीइंबर्स कर रहा है, 30 लैक्स को आप ट्रांसफर करोगे पीएनएल में। अब जब आप पीएनएल में दिखाते हो ना, तो दो तरीका है दिखाने का, प्रेजेंटेशन के दो तरीके। सबसे पहला, या तो एक्सपेंस को अलग दिखाओ और इनकम को अलग दिखाओ, एक्सपेंस 90 का इनकम 30 का, या फिर जो आपका ग्रांट मिला है उसको एक्सपेंडिचर से नेट ऑफ करके दिखा दो। तो सैलरी एक्सपेंस मेरा 90 था, 30 का ग्रांट मिला, तो पीएनएल में अलग अलग दिखाने के बदले नेट 60 का एक्सपेंस दिखा दो। ऐसा only way of presentation is different, बाकी सब सेम है। तीसरा, सॉरी अगला, grant receive to reimburse expenditure of multiple years. Example, salary expense was 90 lakhs per annum, पगार हर साल 90 लैक्स की है, ग्रांट मिला है 100 लाख का, lump sum to reimburse salary of 5 years. अब आप बोलोगे सर पगार 90 लाख की है, ग्रांट क्यों दिया 100 का? 100 वाला ग्रांट दिया गया 5 साल के लिए। तो पहले तो इस ग्रांट को आप बुक करना एज ए डीजीजी, और 100 डिवाइड बाय 5 एवरी ईयर 20 लैक्स जाएगा आपका प्रॉफिट एंड लॉस में। मतलब सैलरी हर साल की 90 लाख है और हर साल का रीएम्बर्समेंट इज नॉट 100, वो तो 5 साल का रीएम्बर्समेंट है, हर साल का ग्रांट इज ओनली 20। तो उतना आप डीजीजी से निकालकर 20 ट्रांसफर करोगे प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। अगेन दिखाने के दो तरीके हैं, या तो सैलरी 90 और ग्रांट 20 दिखाओ, या फिर सैलरी नेट करके 70 दिखा दो। क्लियर है वाला पार्ट? ठीक है। अच्छा, उसके अलावा कभी-कभी क्या होता है, grant is receive for any past expenses incurred. पहले आपने अच्छे काम किए थे, तब कोई ग्रांट प्रॉमिस नहीं था, अब गवर्नमेंट ने देखा कि पहले इसने बड़े अच्छे काम किए, चलो इसको ग्रांट दिया जाए। तो अगर आपके पुराने कर्म के लिए आपको ग्रांट मिल रहा है ना, अगर आपके पुराने कर्म के लिए आपको ग्रांट मिल रहा है, तो ऐसे ग्रांट को अगेन बोलेंगे received in the nature of promoters contribution, और इसको आप कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर दोगे। सिंपल, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद अगर स्पेसिफिकली क्वेश्चन में बोला गया है that grant is received in the nature of promoters contribution, sir ये प्रमोटर कंट्रीब्यूशन होता क्या है? नॉर्मली ये ग्रांट आपको मिलता है to set up a business, factory, plant, machine in a backward region. मतलब गवर्नमेंट आपको यहाँ देता है पैसा और बोलता है इस पैसे से जो करना है करो, अच्छा करना, बस भला करना दुनिया का, उसको बोलते हैं grant in the nature of promoters contribution. Exam में हिंट क्या है? अगर आपको क्वेश्चन में दिख जाए कि grant is received for a backward region, backward region बोल देगा या नोटिफाइड एरिया बोल देगा, तो grant is in the nature of promoters contribution. ठीक है। अब अगर ऐसा बोला ना grant is received in for a backward region, तो उसमें ये मत देखना कि आपने खर्चा किसके लिए किया है, मशीन के लिए किया है, प्लांट के लिए किया है, ये सब मत देखना। अगर बैकवर्ड रीजन के लिए या नोटिफाइड एरिया के लिए ग्रांट दिया है, उसमें तुम कुछ भी करो, तुम है ना प्लांट खरीदो, तुम मशीन खरीदो, तुम कुछ भी करो, उसको हम मानेंगे grant in the nature of promoters contribution. और ऐसा ग्रांट हमेशा कैपिटल रिजर्व में जाता है। बच्चे नॉर्मली यहाँ मिस्टेक क्या करते हैं, बोलते हैं सर बैकवर्ड रीजन छोड़ो, मिला तो प्लांट इसके लिए, कंपनी ने तो प्लांट के लिए यूज किया ना, कंपनी ने किसके लिए उसका उससे फर्क नहीं पड़ता है। जब प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन के लिए पैसा मिलता है तो कंपनी कुछ भी कर सकती है। वो कंपनी की चॉइस थी, कंपनी ने प्लांट खरीद लिया, कंपनी चाहती तो कुछ और भी कर सकती थी, ठीक है। तो ऐसे ग्रांट को आप हमेशा कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करोगे। इसलिए मैंने लिख के भी दिया हुआ है, hint that grant is in the nature of promoters contribution, hint ये है। नोटिफाइड रीजन कभी कभी ऐसा भी लिखता है, सॉरी बैकवर्ड रीजन कभी कभी नोटिफाइड एरिया भी लिखता है, नोटिफाइड एरिया, तो ये भी आप चाहे तो ऐड कर लो उसके अंदर। I hope this is clear to everyone. Clear? Yes. ये था ग्रांट का पूरा अकाउंटिंग। तो असेट के लिए मिला तो क्या करना है, बराबर, in the nature of revenue मिला तो क्या करना है, एंड फॉर प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन मिला तो क्या करना है, सिंपल। अब आएगा रिफंड। रिफंड मतलब ग्रांट दिया आपको, आपने जिस काम के लिए दिया वो तो काम किया ही नहीं है ना, अब गवर्नमेंट बोलता है चल पैसा वापस दे, ठीक है। तो जब रिफंड की बात आएगी तो रिफंड कहाँ से करना है, तो देखो रिफंड का ट्रीटमेंट डिपेंड्स कि जब ग्रांट मिला था तब का क्या, तब क्या किया था आपने। तो मान लो if the grant received was adjusted against the cost of asset, जब ग्रांट मिला तो आपने कॉस्ट कम किया था तो रिफंड से कॉस्ट बढ़ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल जब ग्रांट मिला तो एंट्री क्या मारी थी, कैश बैंक टू असेट, ये मिलने पे एंट्री थी। रिफंड पे एंट्री उल्टी हो जाएगी, क्यों? रिफंड में पैसा जा रहा है तो आप बोलोगे टू कैश बैंक और डेबिट क्या कर देना पीपीई। तो अगेन वही मैचिंग कंसेप्ट है, जिस तरीके से आपने रिसीट को ट्रीट किया था उसका एग्जैक्ट उल्टा रहेगा रिफंड, ठीक है। तो रिफंड का मैंने एंट्री मारा PP to cash bank, clear. अच्छा, जब आप ये एंट्री मारते हो ना, मतलब आपने जब रिफंड को पीपी से एडजस्ट किया है, तो एक चीज समझनी बहुत जरूरी है, आपके पीपी की कैरिंग अमाउंट बढ़ जाती है। तो जब पीपी का वैल्यू चेंज होता है, very good answer, depreciation changes prospectively. देखो आपने ए एस टेन में सीखा था कि अगर पीपी का कैरिंग अमाउंट चेंज हो जाए या लाइफ चेंज हो जाए तो its depreciation will change prospectively. Retrospective मत करना, पहले बता रहा हूँ, बराबर। तो after above entry the carrying amount of asset increases, therefore depreciation for subsequent years will also increase, that is prospectively, no retrospective effect. आगे, if the grant received was transferred to DGG as deferred income, मतलब जब ग्रांट मिला था तो आपने ऐसा डिफर्ड इनकम बुक किया था, तो रिफंड भी वहीं से करना पड़ेगा। लेकिन इसमें एक दिक्कत है, दिक्कत क्या सुनना, सपोज ग्रांट मिला सौ करोड़ का, पीएनएल में पांच साल में जाना चाहिए था। अब डे वन पे आपने पहले बुक किया डीजीजी हंड्रेड सीआर, अब रिफंड कब हो रहा है, on the first day of third year. तो मैं बोलूँ इस हंड्रेड सीआर में से दो साल तक आपने पीएनएल में ट्रांसफर कर चुके हो। देखो सौ करोड़ का डे वन का बैलेंस था, बराबर, उसमें से हर साल ट्वेंटी ट्वेंटी पीएनएल में ट्रांसफर होना चाहिए था, तो आपने दो साल तक पीएनएल में ट्वेंटी ट्वेंटी करके ट्रांसफर कर दिया। तो डीजीजी में आज बैलेंस कितना पड़ा है, सिक्स सिक्सटी का पड़ा है। जिस दिन रिफंड की बात चल रही है उस दिन डीजीजी में बैलेंस सिक्सटी का पड़ा है, बट रिफंड तो आप पूरा सौ करोगे, तो जब बैलेंस रिफंड करोगे कहाँ से रिफंड करेंगे, वो आपका जाएगा पीएनएल से। तो इसलिए एंट्री क्या बनेगी, टू कैश बैंक, रिफंड पूरा हो गया, जितना भी डीजीजी में बैलेंस है वो रिवर्स करना, बचा हुआ बैलेंस आप पीएनएल से रिवर्स करोगे। सबको समझा ये वाला पार्ट, इसलिए वो यहाँ ऐसा लिखा गया, refund of grant will be done from DGG up to the balance in DGG, excess if any will be adjusted against PNL, बराबर, ठीक है। उसके अलावा जब ग्रांट अगर मिला था तो आपने कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर किया था तो रिफंड भी वहीं से कर देना, एग्जैक्ट उल्टी entry, capital reserve to cash and bank. उसके अलावा लास्ट पॉइंट, कभी कभी एक कोट करना पड़ सकता है आपको कि refund of government grant is treated as an extraordinary item as per A S five. ये चीज़ अपन ए एस फाइव के अंदर भी देख लेते हैं, बराबर। ए एस फाइव में लिखा गया ये चीज़ कि refund of grant is an extraordinary item. इसी बात पे आपकी कंसेप्चुअल कहानी खत्म हो जाती है। क्या आपको इतना पार्ट समझ आता है? इतना समझ आया तो आपको मजा आ जाएगा। अब मैं क्वेश्चंस की बातें करूंगा, जो एकदम बेसिक बेसिक क्वेश्चन है बताऊंगा, वो प्रैक्टिस करना, बट जो अच्छे क्वेश्चन है एलडीआर वाले वो मैं भी रिवाइज करूंगा फटाफट से। जैसे इलस्ट्रेशन वन टू थ्री फोर तक है, ये सब बेसिक क्वेश्चन है, ये सब आपको सिर्फ और सिर्फ क्लैरिटी देने के लिए काम आएंगे, ठीक है। तो पढ़ जरूर लेना इसको। जो ढंग का क्वेश्चन है वो अपने लिए सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखो मैं ये नहीं बोला बाकी सब मत पढ़ना, सारे क्वेश्चन रीड करना। मेरा मोटिव है रिवाइज कराना कौन सा क्वेश्चन है जिसमें कुछ अच्छा पार्ट है, इसलिए, ठीक है। आ जाओ, सबसे पहला वो बोलता है इलस्ट्रेशन नंबर नाइन के अंदर कि on first April Mac received a government grant of sixty lakhs, ठीक है। ग्रांट कितने का मिला अपने को? सिक्सटी लैक्स का ग्रांट मिला है अपने को फॉर मशीन कॉस्टिंग थ्री हंड्रेड लैक्स। तो मशीन की कॉस्ट कितनी थी? थ्री हंड्रेड लैक्स थी, ग्रांट मिला सिक्सटी लैक्स का। दैट मीन्स अब इसमें किया क्या सुनना, the grant was credited to the cost of asset. Grant को अपन ने कॉस्ट ऑफ असेट से एडजस्ट किया हुआ है, मतलब तीन सौ लाख की कॉस्ट थी, सिक्सटी लैक्स ग्रांट, तो टू फोर्टी पे आप चार्ज करोगे डेप्रीसिएशन, ध्यान रखना। लाइफ वगैरह दे रखी है टेन ईयर्स मशीन की, okay. Machine was depreciated at ten percent W D V basis, W D V बोला गया है, ठीक है। Company had to refund the grant in June nineteen, first June nineteen को रिफंड करना है। अब जून नाइनटीन बोला है, कुछ नहीं बोला तो हमेशा first day of the month मानना, ठीक है। सबसे पहले आगे देखते हैं how the refund of the grant is dealt, क्या ट्रीटमेंट रहेगा रिफंड का। देखो जब ग्रांट मिला तो कॉस्ट से लेस किया तो रिफंड भी वहीं से करना है, पहली बात। दूसरी बात, अब जब रिफंड करोगे तो रिफंड फर्स्ट डे पे नहीं हो रहा है, जून में जाके हो रहा है, तो पहले जून तक की वैल्यू पे आ जाओ। कैसे करोगे सुन लो मेरी बात, मैं आपको सोल्यूशन दिखाता हूँ इसका। इधर आओ, इधर आ जाओ, मैंने मस्त सॉल्व करके रखा है आपके लिए इसके अंदर, वो देख सकते हो आप। इलस्ट्रेशन नंबर नाइन, सबसे पहले cost of machine purchased less grant, ठीक है। ये आपको मिला net cost of machine two forty। ये फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन का बात चल रहा है, रिफंड हुआ है फर्स्ट जून नाइनटीन में, तो तब तक का चार्ज करो डेप्रीसिएशन। तो sixteen seventeen W D V depreciate किया, seventeen eighteen W D V depreciate किया, डब्ल्यू डी वी मतलब रिटर्न डाउन वैल्यू पे डेप्रीसिएशन। हाँ, ऐसे करते करते मैं आया थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन के कैरिंग अमाउंट पे, रिफंड फर्स्ट जून को हुआ है, तो मार्च से लेकर जून तक का भी दो महीने का आना चाहिए डेप्रीसिएशन, तो वो भी करना आप, तो आपको मिलेगी carrying amount on first June. अब आप रिफंड एड बैक कर देना। अब क्योंकि रिफंड मैंने असल के कॉस्ट से माइनस किया था तो एड बैक वही करूंगा मैं, तो मैंने एड बैक कर दिया, तो मुझे मिला नया cost of machine after the refund. अब इसको मैं करूंगा depreciate over the remaining life, तो इस साल में दस महीने ही बचे, तो इस साल में मैं इस नए कैरिंग अमाउंट पे टेन परसेंट चार्ज करूंगा as my depreciation, that's it, खत्म।
अब इसमें एंट्रीज पूछी थी फॉर द ईयर 1920, तो एक तो रिफंड की एंट्री आ जाएगी, सिर्फ 1920 का एंट्री पूछा तो 1920 में क्या हुआ है, रिफंड हुआ है और एक डेप्रिसिएशन बुक हुआ है। डेप्रिसिएशन पूरे साल का बुक करना और फिर ट्रांसफर कर देना पीएनएल के अंदर, दैट्स इट, सिंपल। तो ये एक बड़ा बढ़िया क्वेश्चन था, प्लीज करके जाना, अच्छा क्वेश्चन है। फिर है इलस्ट्रेशन नंबर 10, ये भी एलडीआर क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन एलडीआर इसलिए बिकॉज सीखने बहुत कुछ मिलता है अपने को। देख लो क्या बोलता है, सुन लो। A limited purchased a machine worth 40 lakhs, useful life is 4 years, residual value 8 lakhs, grant received 16 lakhs. Entry चाहिए to be passed at the time of refund in third year. कुछ नहीं बोला तो मान लेना first day of the third year में रिफंड हो रहा है। And the value of asset if the grant is credited to fixed asset account, मतलब आप अगर आपने ग्रांट को पीपी से एडजस्ट किया है तो रिफंड के टाइम क्या होगा, और अगर आपने ग्रांट को डीजीजी से एडजस्ट किया हुआ है तो फिर रिफंड के टाइम क्या होगा। उसकी एक तो रिफंड की एंट्री चाहिए, दूसरा वैल्यू ऑफ द असेट चाहिए। निकालेंगे शांति से, पहले एक एक करके बात करते हैं। पहला केस, अगर आपने ग्रांट को पीपी में एडजस्ट किया तो क्या होगा। तो सबसे पहले तो आप डे वन की वैल्यू पे आ जाना। डे वन की कॉस्ट मेरी 40 लैक्स है, ठीक है। जो भी ग्रांट है पहले एडजस्ट कर दो यहाँ से, फिर आपको मिलेगी डे वन की नेट कॉस्ट। अब चार्ज करो डेप्रीसिएशन। ध्यान रखना, in case wherever there is residual value, तो जितना भी आपका कॉस्ट है minus the residual value divide by number of years, वैसे निकालना डेप्रीसिएशन। तो एक साल, दो साल, दो साल क्या डेप्रीशिएट, मुझे मिली value at the end of second year. अब थर्ड ईयर के फर्स्ट डे पे रिफंड हुआ है, तो क्योंकि ग्रांट रिसीव्ड को मैंने कॉस्ट से एडजस्ट किया था, रिफंड को भी वहीं से एडजस्ट करना है, रिफंड में यहाँ एड बैक कर दूंगा। तो मैंने रिफंड किया, एड बैक, मेरी नई कैरिंग अमाउंट हो गई 32 लैक्स। अब मैं आने वाले साल में इस 32 पे चार्ज करूंगा डेप्रीसिएशन। कैसे? 32 minus the salvage value divide by the remaining life. अब गलती पता है लोग क्या करते हैं, डिवाइड बाय 4 इयर्स करते हैं। अरे 4 इयर्स तो डे वन की लाइफ थी राजा, आज 2 साल के बाद 2 साल ही बचा है ना यार। अरे 4 साल में से 2 साल खत्म हो गए तो जिंदगी के 2 साल ही बचे हैं ना यार, तो डिवाइड बाय 2 करना। ओके क्लियर। बस तो बस मैंने सब कुछ निकाल के दे दिया, रिफंड की एंट्री मार दी कि रिफंड मैंने असेट से एडजस्ट किया है। दूसरा, what if the grant is credited to DGG, deferred government grant. अगर यहां से क्रेडिट किया तो क्या करेंगे, सुनना एक बात ध्यान रखना, अगर आपने ग्रांट को असेट से एडजस्ट नहीं किया है, डीजीजी करके बुक किया है, तो ग्रांट मिलने से या ग्रांट के रिफंड से असेट की वैल्यू में कोई चेंज नहीं होने वाला। वापस से क्या बोला मैंने, अगर जो ग्रांट मिला उसको आपने बुक किया एज अ डिफर्ड इनकम, तो ग्रांट मिलने से या ग्रांट के रिफंड करने से असेट को कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि जब मिला तो आपने असेट की कॉस्ट से माइनस नहीं किया, तो रिफंड के समय वहां से माइनस नहीं, वहां से एड बैक नहीं करोगे तो असेट को कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, बराबर, क्योंकि ग्रांट की अकाउंटिंग अलग चल रही है पूरी पूरी। तो यहां देखो, if grant was transfer to DGG, तो उस केस में calculation of fixed asset, day one की कॉस्ट, यहां से मैंने ग्रांट को एडजस्ट नहीं किया, ये रहा year 1 depreciation 8 lakhs, year 2 8 lakhs. Even if you refund the grant फर्क नहीं पड़ेगा, इसका depreciation won't change because refund को मैं कॉस्ट में एड बैक नहीं कर रहा हूं, तो इसका थर्ड ईयर में भी depreciation will be 8 lakhs. This won't change as refund is not adjusted against PPE.
ये पहले मेरे एसेट की वैल्यू निकाल दी मैंने। दूसरा है अपने को बोला ग्रांट का रिफंड का एंट्री क्या रहेगा सर, तो उसके लिए निकालना पड़ेगा डिफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट में बैलेंस कितना बचा है। आपने बुक किया 16 लाख, असेट की लाइफ 4 इयर्स थी, तो ये 16 lakhs was to get transfer in PNL over a period of 4 years, ठीक है। तो 16 डिवाइड बाय 4, हर साल 4 लाख 4 लाख ट्रांसफर होना चाहिए था, तो 2 साल तक मैंने ऐसा ट्रांसफर किया। अब बैलेंस बचा है 8 लैक्स। थर्ड ईयर के फर्स्ट डे पे रिफंड हो गया, रिफंड तो पूरा 16 किया है, तो जितना बैलेंस डीजीजी में उतना वहां से एडजस्ट करना, बाकी आप पीएनएल में ट्रांसफर कर देना, कहानी खत्म। सबको समझा हीरो लोग मैंने क्या बोला? यस। तो this is a very good question for a clarity purpose, करके जरूर जाना है इसको, ठीक है। उसके बाद अगर मैं ढंग के क्वेश्चन पे आऊँ तो हाँ ये वाला क्वेश्चन अच्छा है। एक क्वेश्चन नंबर 3, इसमें जो की पॉइंट है उसकी बात करूंगा, सुनना। आपने मशीन खरीदी 20 की, 5 साल लाइफ थी इसकी। अब ग्रांट आपको मिला 80%, बट कब मिल रहा है पता है? 2020 में मिल रहा है। मशीन 17 में खरीदी, ग्रांट मिला 2020 में, 80% कॉस्ट का ग्रांट, मतलब 20 लाख वैल्यू है, 80% मतलब 16 लाख का ग्रांट मिला है। बट दिक्कत पता है क्या है? अब देखो ये क्वेश्चन का ही पार्ट है, ये क्वेश्चन का ही पार्ट है। कॉस्ट 12 थी, जिस दिन तक ग्रांट मिला है तब तक आपने बहुत सारा चार्ज कर दिया डेप्रिसिएशन, तो आज वैल्यू 8 लाख की बची है, लेकिन ग्रांट मिला है 16 लाख का। और कंपनी की इच्छा है कि वो ग्रांट को कॉस्ट से लेस करना चाहती है, लेकिन उतनी कॉस्ट बची नहीं है। तो 16 वाले ग्रांट की अकाउंटिंग क्या होगी? एक सिंपल एंट्री में समझाता हूँ। ग्रांट मिला 16 का, जितना मशीन का वैल्यू उतना वहां से एडजस्ट करो तो मशीन हो जाएगा नील, बचा हुआ ग्रांट पीएनएल में ट्रांसफर कर देना। ऑफकोर्स इसके ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट भी हो सकते हो, कोई बोलेगा नहीं मैं डीजीजी बुक करेगा तो कर सकते हो, बट ऐसा नहीं ये बोला हुआ है, जो कि सही भी लगता है मेरे को। क्यों ऐसा क्यों हुआ सर? क्योंकि ग्रांट आपको समय पे नहीं मिला, कुछ सालों के बाद मिला, इसलिए ऐसा हुआ। तो स्पेशल केस है, ध्यान रखना भाई, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 पढ़ लेना, इसमें एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि वो जो ग्रांट का रिफंड हुआ है वो आपने कॉस्ट में ऐड किया है, तो इन्होंने बोला कि हम डेप्रीसिएशन रेट्रोस्पेक्टिव निकालेंगे, गलत, प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट आता है, तो वो ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद, अम, एक क्वेश्चन नंबर 8 है, ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इसमें काफ़ी कुछ कवर हो जाएगा आपका, प्लीज़ देख लो इधर क्या बोलता है। इट रिसीव्ड अ, मैंने इधर ही समराइज करके रखा हुआ आपके लिए, ठीक है, तो आपने नहीं लिखा है तो आप यहाँ लिख सकते हो बैठ के। It received a grant at 40% towards acquisition of machinery. हम सीख चुके हैं, जब भी डेप्रिशिएबल असेट के लिए ग्रांट मिलेगा दो मेथड है, या तो ग्रांट को असेट की कॉस्ट से रिड्यूस करो, या फिर आप सेकंड मेथड क्या है, डीजीजी बुक करो और डीजीजी को ट्रांसफर करो पीएनएल में over the life of PP. बस इतना आपको आंसर करना था। उसके बाद कैपिटल सब्सिडी मिला है for a notified backward region. मैंने क्या बोला था, बैकवर्ड रीजन दिखा, नोटिफाइड एरिया दिखा, कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देना। तीसरा भी सेम है, मिला है बहुत चीज़ों के लिए, बट बोला नोटिफाइड एरिया के लिए मिला है, ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व, कहानी खत्म। उसके बाद it receive 5 lakhs from the local authority for providing corona vaccine free of charge to its employees.
जब आप वैक्सीन फ्री में दे रहे हो तो वैक्सीन खरीदने में खर्चा लगा रहेगा, बट आपने फ्री में दिया। तो अब ये जो ग्रांट मिला इसका क्या करें? दो तरीका है, या तो खर्चा अलग दिखाओ और ग्रांट को अदर इनकम अलग ट्रांसफर करो, या फिर ग्रांट को खर्चे से नेट करके दिखा दो। तो या तो you will book the grant as other income, या फिर will adjust from expense. Basically ये ग्रांट है रेवेन्यू नेचर वाला, याद है किसी खर्चे को रीइंबर्स करने के लिए ग्रांट मिला तो क्या करते हैं वैसा। चौथा वापस से क्या, चौथा आपको बोला गया है कि आपको ग्रांट मिला है फॉर अ पावर प्लांट। अब इसमें एक चीज कंफ्यूजिंग है, बोलता है कि हमने जो ग्रांट मिला उसमें से 90% टुवर्ड्स कैपिटल एक्सपेंडिचर किया, बैलेंस टुवर्ड्स रेवेन्यू किया। इररेलेवेंट, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। ग्रांट किस पर्पस के लिए मिला है वो देखा जाता है। तो ग्रांट मिला है फॉर पावर प्लांट, दो मेथड है, या तो कॉस्ट से रिड्यूस कर दो या फिर book as DGJ and transfer to PNL over the life of the asset. खत्म कहानी। उसके बाद अपना एक शानदार क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 9, बढ़िया क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन था, प्लीज ध्यान रखना क्या बोलता है। First April 21, Eleanor limited purchase plant 60 lakhs, life 10 years, salvage ten, ten, 10 lakhs. Plant के अगेंस्ट अपने को ग्रांट मिला है 20 लैक्स का। अब अपने से पूछा है डेप्रिसिएशन का amount, you you are required to calculate amount of depreciation for the financial year 22-23। मतलब डेप्रिसिएशन आपको फर्स्ट नहीं सेकंड ईयर का पूछा है। ऐसे कैसे? असेट खरीदा है आपने 21 को, बट पूछा है डेप्रिसिएशन 22-23 का, मतलब सेकंड ईयर का पूछा है, ध्यान रखना। अब उसमें मल्टीपल केसेस है। सबसे पहला, if the grant is deducted from the value of plant, अगर आपने ग्रांट को प्लांट के वैल्यू से एडजस्ट किया तो सेकेंड ईयर का डेप्ट क्या होगा? इधर देख लो, मैंने कर रखा है, एकदम प्यारा सा सोल्यूशन दे रखा है आपको मैंने, एकदम शांति से अपन ने किया हुआ है। देखो पहला केस, तो उस केस में जो भी कॉस्ट है उसमें से ग्रांट निकाल दो, बचा इतना। तो अब सैल्वेज इतना है, लाइफ इतना है, इस बेसिस पे फर्स्ट का डेप्ट will be 3 lakhs, second का डेप्ट will also be 3 lakhs, simple. तो मुझे सेकेंड ईयर का पूछा गया है, तो पहले कॉस्ट में से ग्रांट माइनस कर देना, फिर बचे हुए, अ, कॉस्ट पे आप सेकेंड ईयर का डेप्ट निकाल देना, सिंपल। दूसरा, if the grant is treated as deferred income, अगर आपने डिफर्ड इनकम ट्रीट किया है तो कॉस्ट तो चेंज हुई नहीं, कॉस्ट तो 60 पे रह जाएगी, तो फिर आप ग्रांट को लेस मत करना कॉस्ट से, ग्रांट को अलग से दिखा देना। तो 60 पे चार्ज करोगे डेप्रिसिएशन, ईयर 1 का 5 लाख, ईयर 2 का 5 लाख, कोई चेंज नहीं है, 5 लाख रह जाएगा आपका, ठीक है। तीसरा, if the grant amount is deducted from the value of plant but at the end of second year grant is refunded. अब मेरी बात ध्यान से सुनना, यहाँ गेम होएगा आपके साथ। रिफंड कब हो रहा है ये देखो, रिफंड हो रहा है end of the second year में। तो जब सेकेंड ईयर के एंड पे रिफंड हो रहा है तो डेप्रिसिएशन ईयर 3 ऑनवर्ड्स चेंज होएगा, ईयर 2 का चेंज नहीं होएगा। जैसे ग्रांट आपको मिल गया 20 का, बराबर, तो 40 लाख बची वैल्यू। ईयर 1 में आपने क्या डेप्रिशिएट, ईयर 2 में आपने क्या डेप्रिशिएट, अब ईयर 2 के एंड पे रिफंड हो रहा है तो ईयर 2 का डेप्रिसिएशन वोंट चेंज, वो 3 लाख पे रहेगा।
तो काफ़ी लोग मिस्टेक क्या करेंगे, ऐसा पढ़ेंगे ईयर टू में रिफंड हुआ है तो पहले आप रिफंड ऐड कर दोगे और फिर डेप्रिसिएशन निकालो, वो गलत हो जाएगा वो, ध्यान रखना, वर्ड में खेला गया है, बताया भी था क्लास में मैंने, वर्ड में खेलेगा तुम्हारे साथ। आगे, if the grant is treated as promoters contribution, तो अगर आपने ग्रांट को प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन ट्रीट किया रहेगा तब तो उस केस में it is same like case number two ना, जहां आपने डिफर्ड इनकम ट्रीट किया था, बस यहाँ प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन रहेगा तो डीजीजी के बदले कैपिटल रिजर्व में जाएगा, बाकी सब तो सेम रहेगा ना यार, ऐसा, ठीक है। तो मैंने करके आपको दिया हुआ है, खत्म। फिर आएगा अपना अच्छा शानदार क्वेश्चन आरटीबी सितंबर 24 का, क्या बोलता है सुनना। एक जनरेटर के लिए अपने को ग्रांट मिला है, ठीक है, जनरेटर एक्वायर किया है 23 में फॉर 100 लैक्स, हमने अप्लाई किया ग्रांट के लिए सेकेंड अप्रैल को, अप्लाई करने से ग्रांट सर्टन नहीं बनता है, ठीक है। Subsidy was granted in June 24 after the accounts were finalized. The company had not accounted for the subsidy, subsidy for the year ended 31st March 24. बोलता है is this a prior period item. सबसे पहली बात ये देखो, इधर हुआ क्या है, 23 में असर खरीदा आपने, अप्लाई इस दिन पे किया, ठीक है, अब ये रहा आपका ईयर एंड, ठीक है, ग्रांट मिला जून में। अब उन्होंने बोला हमने ग्रांट को यहाँ अकाउंट नहीं किया ईयर एंड पे, बराबर तो किया है, सही तो है, क्यों, जब ग्रांट मिला ही नहीं यहाँ तक तो अकाउंट कैसे कर लोगे। और आप बोलोगे सर लेकिन ग्रांट तो अक्रूवल बेस पे रिकॉर्ड कर सकते हैं, सिर्फ अप्लाई करने से अक्रू नहीं हो जाता, कुछ तो कंफर्मेशन आना चाहिए था ना, कुछ बोला ही नहीं उसके बारे में। तो हम मानेंगे जून में ग्रांट आया, जून में कंफर्मेशन आया, तो you can't record on this year, बराबर किया इन्होंने। उसके अलावा एक और चीज बोली थी कि सब्सिडी जून में मिली after the accounts were finalised, ये ए एस फोर का रेफरेंस आ जाएगा बीच में। आफ्टर द अकाउंट्स फाइनलाइज मतलब मान लो इधर किधर आपके एफ एस अप्रूव हुए, बराबर, तो ये जो इवेंट है जून 24 का, this will not fall under the scope of A S four, because A S four में कब आता है, जब कोई भी इवेंट ईयर एंड से लेकर डेट ऑफ अप्रूवल के बीच में हो, तो हम बोलते हैं एडजस्टिंग नॉन एडजस्टिंग। ये तो इवेंट ही बाद में हुआ है, तो एक्चुअली आप बोलने को काफी लोग बोलते हैं नॉन एडजस्टिंग, बट एक्चुअली ये ए एस फोर के स्कोप के बाहर हो गया ना, क्योंकि ए एस फोर कवर कौन से इवेंट करता है, ईयर एंड से लेकर अप्रूवल के डेट के बीच वाले, तो ये तो वहां आएगा ही नहीं, तो इस पे ए एस फोर भी एप्लीकेबल नहीं है, तो आप एडजस्टिंग भी नहीं बोल सकते इसको कि एडजस्ट कर देना प्रीवियस ईयर में, बराबर। तो कंपनी ने इसको रिकॉर्ड ही नहीं किया है, तो सही किया है कंपनी ने। तो पूछता है is this a prior period item, the answer is no. Why? Prior period की बातें ए एस फाइव में हुई थी। ए एस फाइव में बोलता है प्रायर पीरियड क्या होता है, अगर कोई एरर है या ओमिशन है प्रीवियस ईयर की तो होता है prior period item. Previous year में आपने कोई गलती करी नहीं है, ना कोई ओमिशन किया है, तो this is not a prior period item. Second, इस पे ए एस फोर भी एप्लीकेबल नहीं है, इसका मतलब ग्रांट का अकाउंटिंग जून में ही होना चाहिए 24 में, ये साल तो नहीं होना चाहिए। उसके अलावा बोलता जो ग्रांट मिला उसका अकाउंटिंग 24-25 में कैसे करोगे, तो ग्रांट किसके लिए मिला है, जनरेटर के लिए। Generator is like a PP, तो पीपी के लिए मिला, डिप्रिशिएबल असेट है, दो मेथड है, या तो कॉस्ट से एडजस्ट करो या फिर book like a DGG and transfer to PNL over the life of the asset. खत्म कहानी। इसी बात पे एएस खत्म। और इसी बात पे हम क्या बोलेंगे, एक के है भाई साहब। तो अगर आपने ये कंसेप्ट समझ लिया, क्वेश्चन कर लिया, आपसे सारे क्वेश्चन आराम से बन जाएंगे। बट यस, खुद प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, वो ज़रूर से करना, ठीक है। तो आई होप आप मेहनत करोगे। देखो मेहनत का रिप्लेसमेंट नहीं है, भले आपने रिवीजन देखा, बट जो सेल्फ एफर्ट मारना है वो आपको मारना ही है, उसका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, ठीक है। और वो आप कर सकते हो, और अगर आप कर लोगे ना वो, तो आप हंड्रेड परसेंट पास हो जाओगे। सी देखो, हर कोई पास नहीं होने वाला, सौ में से बीस, पंद्रह, पंद्रह बीस बच्चे ही पास होने वाले। वो कौन है? वो जो मेहनत करेंगे वो है, बराबर। सीए के अंदर hard work will beat talent. बाकी एग्जाम में शायद जो स्कूल कॉलेज के एग्जाम रहेंगे वहाँ टैलेंट रहेगा तो आप क्रैक कर लेते हो, यहाँ नहीं चलेगा वो। Talent is nothing without hard work. So even if you have the talent, if you don't have talent, doesn't matter, you can beat everyone with the hard work. Do it. Hard work में क्या करना है, क्लासेस देखो, अच्छे से पढ़ाई करो, रिवाइज करो, सेल्फ स्टडी करो, मॉक टेस्ट दो, एग्जाम दो, पक्का पास हो जाओगे। काम चोरी मत करना बस, ठीक है। चलो, तो I hope this was helpful, अच्छा लगा और यहाँ तक मुझे सुना है तो एक कमेंट में बता के ज़रूर जाना कि कैसा लगा। आपके लिए थोड़ा सा कमेंट रहेगा, मेरे लिए वो रहेगा motivation to put more such videos for you, ठीक है। तो इसी बात पे लूंगा अलविदा। Thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.